क्या आप भी चाहते हैं कि आपके पोर्टफोलियो में बेहतरीन mutual funds हों? इसके लिए आपको हजारों म्यूचुअल फंड में से कुछ बेहतरीन म्यूचुअल फंड को सेलेक्ट करना आना चाहिए, जिसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। यह कुछ ऐसे पैरामीटर्स हैं जिनमें उन म्यूचुअल फंड से जुड़ी सभी तरह की जानकारियां छुपी होती हैं और आपको इनके बारे में जानना बहुत ही जरूरी है अगर आप एक बेहतरीन फंड सिलेक्शन करना चाहते हैं तब। अगर आप अपने पोर्टफोलियो के लिए best mutual funds की खोज में हैं तो आपको इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने आप से ही कुछ सवाल पूछने होंगे। पहला यह है कि आप इन्वेस्ट क्यों कर रहे हैं और आपका मकसद यानी गोल क्या है, उससे सही समय निकालना आसान होगा। दूसरा, आप अपना इन्वेस्टमेंट कितने समय के लिए करना चाहते हैं। देखिए, इक्विटी म्यूचुअल फंड ऐसा इन्वेस्टमेंट है जो शॉर्ट टर्म यानी एक या दो साल के लिए नहीं होता है, तो उसके लिए आपको अपना नजरिया बदलना पड़ेगा, यानी कि अपना इन्वेस्टमेंट पांच साल से ऊपर रखना पड़ेगा, तभी आपको बहुत बढ़िया रिटर्न मिल सकता है। तीसरा पॉइंट यह है कि आप अपना इन्वेस्टमेंट कैसे करना चाहते हैं, या तो लमसम या फिर एसआईपी मोड से। मेरा तो यह मानना है कि अगर आप एसआईपी मोड से इन्वेस्ट करेंगे तो वह बेहतरीन रहेगा। क्या आप एक नए निवेशक हैं? तो फिर आपको लार्ज कैप या फिर इंडेक्स mutual funds में इन्वेस्ट करना बेहतर होगा। अगर आप कुछ रिस्क ले सकते हैं और एक सीजन्ड इन्वेस्टर हैं तो फिर अधिक रिटर्न्स पाने के लिए आप बेशक स्मॉल कैप और मिड कैप फंड के साथ जा सकते हैं। इसके अलावा क्या आप कुछ समय फंड सिलेक्शन और रिसर्च के लिए दे सकते हैं कि नहीं, यह सबसे जरूरी प्रश्न है। तो फिर अगर आपने इन सभी प्रश्नों के उत्तर खोज लिए हैं तो आइए हम अपने उस क्राइटेरिया की तरफ चलते हैं जिसका उपयोग करके हम यहाँ पर बेस्ट इक्विटी mutual funds को खोजने वाले हैं। दोस्तों, यह सही है कि कोई भी म्यूचुअल फंड को चुनने से पहले हम सबसे पहले उसके पिछले साल या फिर चार पांच या दस साल के रिटर्न्स को देखते हैं, पर यहाँ जो मैं पैरामीटर्स बताने वाला हूँ उनमें यह सारी चीजें अपने आप आ जाती हैं। और रिटर्न्स के अलावा भी अगर आप इन पैरामीटर्स को देख करके अपना निर्णय लेते हैं तो फिर आपको best equity mutual fund selection से कोई नहीं रोक सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहला पैरामीटर है अल्फा, जिसका मतलब है कि उस फंड ने अपने बेंचमार्क इंडेक्स से कितना कम या अधिक रिटर्न्स दिया है। साधारण शब्दों में कहें तो अल्फा किसी भी म्यूचुअल फंड का परफॉर्मेंस दिखाता है और जो भी सालाना रिटर्न सब देखते हैं वह ऑलरेडी इसमें इंक्लूडेड रहता है। किसी भी म्यूचुअल फंड के अल्फा को देख करके और उसके पेयर्स और इंडेक्स से कंपेयर करके आप यह भी पता कर सकते हैं कि उस फंड ने कितना अधिक या कम रिटर्न्स दिया है। इसे ऐसे समझें कि मान लें आपने जिस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है उसके बेंचमार्क इंडेक्स ने 15% का रिटर्न दिया और उस म्यूचुअल फंड ने 20% का रिटर्न दिया है, तो फिर यहाँ पर अल्फा हो गया 5%। यह बताता है कि आपके म्यूचुअल फंड की परफॉर्मेंस उसके बेंचमार्क इंडेक्स से 5% ज्यादा है और आप इस फंड में इन्वेस्ट करने का सोच सकते हैं। वहीं अगर मान लें कि आपके फंड ने 10% का रिटर्न दिया तो इसका मतलब है कि उसकी परफॉर्मेंस अपने बेंचमार्क इंडेक्स से 5% कम है और इसलिए आप उस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने का ना सोचें। तो यहाँ पर अल्फा जितना अधिक होगा उतना ही म्यूचुअल फंड के लिए बेहतर रहेगा। पर यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि केवल एक ही पैरामीटर को देख करके आप अपना निर्णय न लें और इसके लिए बाकी पैरामीटर्स पर भी जरूर ध्यान दें। अगला पैरामीटर है बीटा, जो बताता है कि बाजार में जो भी उठापटक या उतार चढ़ाव हो रहा है उसके प्रति आपका फंड कितना सेंसिटिव है, और बीटा जितना भी कम हो उतना ही बेहतर है। यहाँ पर अगर बीटा नेगेटिव में है तो आपका फंड कम वोलेटाइल है और अगर बीटा पॉजिटिव है तो यह फंड अधिक वोलेटाइल है। आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि अगर बीटा की वैल्यू एक से कम है तो आपका फंड अधिक फ्लक्चुएट नहीं करेगा और अगर उसकी बीटा वैल्यू एक से अधिक है तो आपके फंड में वॉलेटिलिटी अधिक रहेगी, परंतु उसमें रिटर्न भी अधिक रहने के चांसेस हैं। अगला पैरामीटर है स्टैंडर्ड डेविएशन। यह भी बीटा वैल्यू की तरह से ही वॉलेटिलिटी को बताता है, पर यह उस म्यूचुअल फंड के कुल रिटर्न्स के फ्लक्चुएशंस यानी उतार चढ़ाव को बताता है। यह पैरामीटर भी जितना कम से कम रहता है उतना ही उस म्यूचुअल फंड में वॉलेटिलिटी कम रहेगी और यह उस फंड के लिए अच्छा माना जाएगा। अगला पैरामीटर है शार्प रेशियो, जो बताता है कि जोखिम यानी रिस्क की तुलना में आपको रिटर्न्स कितना अधिक मिल रहा है। तो इस हिसाब से यह पैरामीटर जितना अधिक रहेगा उसका मतलब यह है कि उस फंड में जितने खतरे या वॉलेटिलिटी हैं उनको दरकिनार करते हुए आपका फंड बहुत ही अच्छा रिटर्न निकाल कर दे रहा है। शार्प रेशियो को भी आप अपने पीयर्स और बेंचमार्क इंडेक्स से कंपेयर करने के बाद में ही कोई निर्णय ले सकते हैं कि आपका म्यूचुअल फंड कैसा परफॉर्मेंस दे रहा है। अगला पैरामीटर है सॉर्टिनो। यह आपके फंड का रिस्क एडजस्टेड परफॉर्मेंस बताता है, यानी कि उसमें नीचे की ओर सुरक्षा कितनी है, जिसे हम डाउनसाइड प्रोटेक्शन भी बोलते हैं, जो किसी फंड के लिए बेहद जरूरी होता है। सॉर्टिनो वैल्यू अपने पीयर्स में जितनी अधिक से अधिक रहेगी उसका मतलब यह है कि आपका म्यूचुअल फंड का रिस्क एडजस्टेड परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन है। तो यह थे पांच जरूरी पैरामीटर जिनको देख करके और एनालाइज करके आप बेस्ट इक्विटी म्यूचुअल फंड का चुनाव कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आज आपको कुछ नया और बेहतरीन सीखने को मिला है तो फिर आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हाँ, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए बात करते हैं कि अगर आपको large cap equity mutual fund का चुनाव करना है तो आपको इन पैरामीटर्स को कैसे देखना होगा। फिर हम इस बात को एक लाइव एग्जाम्पल से भी समझेंगे, तो बने रहें हमारे साथ। देखिए, अगर कोई निवेशक लार्ज कैप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने की सोच रहा है तो उसका मतलब यह है कि वह थोड़ा सेफ गेम खेलना चाहता है और उसे अच्छे रिटर्न्स तो चाहिए मगर उसे रिस्क भी कम से कम रखना है। तो आप यहाँ पर इस टेबल को देख सकते हैं कि अगर आपको एक best large cap mutual fund का चुनाव करना है तो आपको अल्फा रीजनेबली हाई रखना होगा। यहाँ पर हम लोगों ने बिल्कुल हाई अल्फा क्यों नहीं लिया? क्योंकि अल्फा वैल्यू जितनी ज्यादा होगी उतना ही फंड में फ्लक्चुएशन होगा। तो अगर आप इतनी वॉलेटिलिटी और फ्लक्चुएशन को झेल सकते हैं तो फिर आप बेशक हाई अल्फा के साथ जा सकते हैं। उसके बाद आपको बीटा वैल्यू कम से कम रखनी है, स्टैंडर्ड डेविएशन भी कम से कम रखना है, शार्प रेशियो हाई रखना है और सॉर्टिनो वैल्यू भी हाई रखनी है। अब चलिए बात करेंगे कि अगर आपका गोल है बढ़िया रिटर्न पाने का और आप इसके लिए थोड़ा बहुत रिस्क भी लेने को तैयार हैं तो आपको स्मॉल या मिड कैप फंड में इन्वेस्ट करना होगा। तो बेस्ट स्मॉल और मिड कैप फंड्स चुनने के लिए आप इन पैरामीटर्स पर ध्यान दें, क्योंकि आप रिस्क लेने को तैयार हैं इसलिए अल्फा हाई रहना चाहिए, बीटा ठीक ठाक रहना चाहिए, स्टैंडर्ड डेविएशन भी ठीक ठाक, शार्प रेशियो अधिक होना चाहिए और सॉर्टिनो वैल्यू भी अधिक होना चाहिए। चलिए हम लोग एक एक करके कुछ रैंडम म्यूचुअल फंड सेलेक्ट कर लेते हैं और उन पर यह पैरामीटर अप्लाई करके देखते हैं कि कौन सा बेस्ट म्यूचुअल फंड निकलकर सामने आता है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे large cap equity mutual fund की, और आप नीचे इस टेबल को देख सकते हैं जहां पर हमने रैंडमली चार large cap equity mutual funds को चुना है और नीचे मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू भी उन उन पैरामीटर्स की लिखी हुई है। यहाँ पर ध्यान दें कि ये जो भी फंड सेलेक्ट हो रहे हैं उनमें निवेश की कोई भी राय नहीं है, क्योंकि यह एक उदाहरण है और आपको समझाने के उद्देश्य से लिया हुआ है। सबसे पहले अल्फा की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कि मिनिमम अल्फा नेगेटिव में है माइनस फाइव पॉइंट टू और अधिकतम अल्फा है एट पॉइंट नाइन सेवन। अब आप यहाँ पर देखेंगे तो पाएंगे कि क्वांट फोकस्ड फंड का अल्फा सबसे अधिक है और एक्सिस ब्लू चिप ने अपने बेंचमार्क को भी बीट नहीं किया है, इसलिए उसका अल्फा नेगेटिव में है। अल्फा का मतलब यह है कि इन चारों म्यूचुअल फंड को जो हमने यहाँ पर सेलेक्ट किए हैं उनमें क्वांट फोकस्ड फंड ने सबसे अधिक रिटर्न दिए हैं, लेकिन अधिक अल्फा होने से उतार चढ़ाव भी बढ़ जाता है, जिसके बारे में हम अभी देखेंगे। अब बीटा की बात करें तो यहाँ पर एक्सिस ब्लू चिप का बीटा सबसे कम है और इसके अलावा इसका स्टैंडर्ड डेविएशन भी कम है और इसीलिए इस फंड का रिटर्न सबसे कम है क्योंकि हमें इसमें उतार चढ़ाव सबसे कम देखने को मिलता है। वहीं आईसीआईसीआई ब्लू चिप फंड की बीटा वैल्यू सबसे अधिक है और कैनरा रोबेको और क्वांट फोकस्ड की बीटा वैल्यू भी ठीक ठाक है। अब बात करेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन की, जो बताता है कि फंड का कुल उतार चढ़ाव कितना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे अधिक उतार चढ़ाव है क्वांट फोकस्ड फंड में और सबसे कम है एक्सिस ब्लू चिप में, और इसलिए यही चीज उसके रिटर्न से भी साबित होती है। इसका मतलब अधिक उतार चढ़ाव से अधिक रिटर्न्स और कम उतार चढ़ाव से कम रिटर्न्स। अब बात करें शार्प रेशियो की, जो किसी रिस्क के कंपैरिजन में कितना अधिक रिटर्न्स मिला है वह बताता है। तो इसलिए आप देख सकते हैं कि एक्सिस ब्लू चिप में जितना रिस्क है उसके कंपैरिजन में उसने अधिक रिटर्न्स नहीं दिए हैं और इसलिए उसका शार्प रेशियो सबसे कम है। वहीं यह पैरामीटर क्वांट फोकस्ड में भी अधिक नहीं है, बल्कि सबसे अधिक है कैनरा रोबेको ब्लू चिप में। वहीं पर सॉर्टिनो वैल्यू जो डाउन साइड प्रोटेक्शन बताती है वह भी कैनरा रोबेको में सबसे अधिक है और एक्सिस ब्लू चिप में सबसे कम है। इसके अलावा बात करें एक्सपेंस रेशियो की, तो फिर यह भी कैनरा रोबेको में सबसे कम है और आईसीआईसीआई ब्लू चिप में सबसे अधिक है। अब इन सब पैरामीटर्स को देखते हुए आप कौन सा फंड सेलेक्ट करेंगे, आप मुझे कमेंट करके बताएं। देखिए, मेरे हिसाब से अगर कोई नया निवेशक है जिसे बहुत अधिक रिस्क नहीं लेना है और बढ़िया रिटर्न्स भी पाने हैं तो उसके लिए Canara Robeco blue chip fund सबसे बेहतरीन है। और अगर वहीं कोई ऐसे निवेशक हैं जो रिटर्न्स के लिए थोड़ा रिस्क भी ले सकते हैं तो उनके लिए क्वांट फोकस्ड फंड सबसे बढ़िया है। अब बात करेंगे कि अगर आपको एक बेस्ट स्मॉल या mid cap equity mutual fund चुनना है तो उसके लिए आप इन पैरामीटर्स को कैसे एनालाइज करेंगे। तो मैंने पहले ही आपको बताया था कि अगर आप स्मॉल या मिड कैप म्यूचुअल फंड के साथ जाना चाहते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप बाजार के जोखिम को एक्सेप्ट कर रहे हैं। यहाँ जो भी म्यूचुअल फंड हमने सेलेक्ट किए हैं उनमें आप देख सकते हैं कि सबसे अधिक अल्फा है क्वांट स्मॉल कैप का, जो कि मैक्सिमम वैल्यू भी है, और सबसे कम है एसबीआई स्मॉल कैप का। आप देख सकते हैं कि क्वांट स्मॉल कैप में रिटर्न सबसे अधिक है, इसलिए उसका स्टैंडर्ड डेविएशन यानी उतार चढ़ाव भी सबसे अधिक है। पर इस फंड में एक सबसे बढ़िया बात यह है कि इसका शार्प रेशियो और सॉर्टिनो वैल्यू भी सबसे अधिक है। इसका मतलब इस फंड में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो और डाउनसाइड प्रोटेक्शन भी बढ़िया है। इन सब पैरामीटर और एक्सपेंस रेशियो को देखते हुए best small cap mutual fund है क्वांट स्मॉल कैप फंड। मैं यहाँ पर फिर से रिपीट करता हूं कि यह कोई निवेश की राय नहीं है और ये सब एग्जाम्पल आपको केवल समझाने के उद्देश्य से लिया गया है। तो दोस्तों, यह वह तरीके हैं जिनकी मदद से आप थोड़ी ही प्रैक्टिस करके बड़ी ही आसानी से बेस्ट इक्विटी mutual funds का सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर आप यह जानना चाहते हैं कि यह सारे पैरामीटर्स आपको कहां देखने को मिलेंगे, तो इसके लिए आप किसी भी म्यूचुअल फंड वाली वेबसाइट का रुख कर सकते हैं, जैसे कि वैल्यू रिसर्च, जिन पर आपको ये सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी। अगर आप जानना चाहते हैं कि वह कौन से बेस्ट इक्विटी mutual funds हैं जिनमें 2023 में आपको निवेश करना चाहिए, तो उसके लिए देखें यह वीडियो।